नमस्कार दोस्तों स्वागता है आप सभी का आपके अपनी यूटुब चैनल सरकारी भारत में दोस्तों आज की इस फीडियो में हम डिसक्सिन करने वाले हैं यूपी पुलिस की 2020 में जो बेकंसी आने वाली है उसके बारे में आप सभी दोस्तों को बता दूँ कि यूपी पुलिस की SI की 56 पदों पर और कॉंस्टेवल की 22 पदों पर मेल और फीमेल कैंडिडियेट्स के लिए न्यू बेकंसी आने वाली है और ये बेकंसी कब आएगी ये सारी की सारी डेटेल मैं इस वीडियो के अंदर आपको देने वाला हूँ तो वीडियो को अन्तु तक देखेगा वीडियो अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो निव निव वीडियों के लिए UP फुलिस की तैयारी के लिए UP फुलिस के लिए math reasoning और GS के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो को share कीजिएगा अपने सभी friends के साथ जो UP Police की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी को बता दूँ सबसे पहले आप ये देख लीजिए लेटेस्ट जो अपडेट है वो है गुड नीज है यूपी पोलिस विल सून मेक रिकूट्मेंट ये वाली 51,000 प्लस कॉंस्टेवल मेल फीमेल पोस्ट यूपी के जो CM है उन्होंने इसकी गोष्णा कर दी और कहां पर गोष्णा की है कलपी में इसकी गोष्णा की है और आपको बताने वाला हूँ सारी की डिटेल सारी की सारी डिटेल ये देखिए तो आपको बता दू कब से स्टार्टिंग हो जाएगी जनवरी से इसकी स्टार्टिंग हो जाएगी और हो सकता है जनवरी के फर्स्ट वीक से इसकी स्टार्टिंग हो जाएगी ओनलाइन परना क्या है एक्जाम के लिए आपको मिल सकते हैं टू मन्त का टाइम मिलेगा दो महीने का टाइम मिलेगा आपको एसाई की विकेंसी के लिए और धाई महीने का टाइम मिल सकता है कॉंस्टेवल के लिए तो इतना टाइम आपको मिल जाएगा और नोटिफिकेशन ये दिसमबर के लास्ट वीक में या दिसमबर में आ जाएगा दिसमबर 20 दिसमबर तक आपका नोटिफिकेशन भी इसका आ जाएगा और इसके बारे में पूरी की पूरी डिडल दखा दीता हूं मैं आपको ये देखिए 51000 पुलिस कर्मियों की बढ़ती जल्द और मुख्यमती योगिया अतिनाथ ने कहा है कि UP में 51000 पुलिस कर्मियों की बढ़ती होगी योगी का एलान कालपी में सीएम ने पुलिस परिस्चन विद्ध्याले में किया इसका उधगाटन किया है वहाँ पर और इस बारे में उन्होंने बताया है और यूपी के जो डीजेपी है ओपी सर्माजी उन्होंने भी इसके बारे में एक बार पहले ही बता चुके हैं तो 52,000 पुलिस कर्मियों की बरती होनी है वैसे आपको बताओं कि पूरे के पूरे ढाई लाक पदों पर बरती होनी है केवल और केवल अभी 79,000 की ही बरती हुई है तो ढाई लाक की बरती होनी है जिसमें से अभी 80,000 के करी भरती हो चुके हैं तो आप सभी को बता दू कि अब जो 50,000 पुलस की जो बेकेंसी आने वाली है और चपन सो पदों पर जो बेकेंसी आने वाली है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी एसा ही और कॉंस्टेवल की जो बेकेंसी है वो इस्टार्ट हो जाएगी जन्वरी के फर्स्ट वीक से आप ये स्टार्ट हो सकती है संभावित वरती है इसके लिए आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो चलगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सेयर कीजिए थैंक्यू थैंक्यू पर वचिंग इस वीडियो